Hello guys, welcome to Government Prep Desk. आज की अपडेट हमारी होने वाली है DAE की तरफ से। DAE आपका स्टैंड करता है Department of Atomic Energy. ये आपकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बॉडी है, जहां पे एक बहुत ही अच्छी जॉब अपडेट निकल के आ रही है, जहां पे male female both candidates apply कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया का एक जॉब होने वाला है, किसी भी स्टेट किसी भी विलेज से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे सैलरी बहुत ही अमेजिंग होने वाली है। यहाँ पे आपकी सैलरी आने वाली है ये 48,000 पर मंथ तक, और आपकी एक परमानेंट जॉब होने वाली है। सो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, डिस्कस करेंगे इसका पूरा नोटिफिकेशन, क्या ये जॉब होने वाली है, क्या इसकी क्वालिफिकेशन होने वाली है, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वेलकम बैक गाइस, ये चलते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। Government of India Department of Atomic Energy के अंदर ये जॉब है, Directorate of Purchase and Stores. यहाँ पे आपकी जो पोस्ट होने वाली है वो होने वाली है junior purchase assistant and junior store keeper assistant. इस पोस्ट के ऊपर यहाँ पे जॉब निकली है। यहाँ पे इसके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं 22 अप्रैल 2023 से, और इसके फॉर्म की लास्ट डेट जो होने वाली है वो आपकी रहेगी 15 मई 2023। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसकी क्वालिफिकेशंस की। यहाँ पे इसकी क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएशन मांगी गई है, बट अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट करी है साइंस में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने कॉमर्स से ग्रेजुएशन कंप्लीट करी है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपने डिप्लोमा कंप्लीट किया है in mechanical, electrical, electronics, computer science, अब अगर आपने इन ट्रेड्स में डिप्लोमा किया है तो आप यहाँ पे इस जॉब को अप्लाई कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस की। सिलेक्शन प्रोसेस का मेजर 2 स्टेजेस पे होने वाला है। पहले में आपका एक एग्जाम होगा objective type MCQ based, second में आपका जो एग्जाम होगा वो होगा डिस्क्रिप्टिव टेस्ट, मतलब आपका वहाँ पे एक रिटन एग्जाम होगा। अगर आप उन दोनों एग्जाम को क्लियर कर लेते हो आपको यहाँ पे ये जॉब मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं इसकी एज लिमिट की। एज लिमिट यहाँ पे इसकी रखी गई है 18 से 27 साल, और S C S T candidates को एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसके सिलेबस की कि किस किस सब्जेक्ट से आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फर्स्ट एग्जाम को आपके 5 सेक्शन में डिवाइड किया गया है, जहाँ पे आपका 2 घंटे का एग्जाम होगा, जिसमें से आपका फर्स्ट सब्जेक्ट यहाँ पे होने वाला है जनरल इंग्लिश, सेकंड आपका होने वाला है general intelligence in reasoning, reasoning in science. अगर आपने साइंस से ग्रेजुएशन कंप्लीट करी है तो आपको आपसे साइंस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के, और अगर आपने कॉमर्स से अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करी है तो आपसे कॉमर्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के। उसके बाद आपका थर्ड सब्जेक्ट आता है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, फोर्थ सब्जेक्ट आपका आता है जनरल नॉलेज, और आपका फिफ्थ सब्जेक्ट आता है यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज। इन पांचों सब्जेक्ट में से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इस एग्जाम की वेटेज जो होने वाली है वो 200 मार्क्स होने वाली है और इसकी ड्यूरेशन 2 आवर्स होने वाली है। अगर आप इसको क्लियर कर लेते हो तो आप इनकी सेकंड स्टेज में पहुंचोगे। सेकंड स्टेज में आपको जो एग्जाम होने वाला है, सेकंड स्टेज में आपका डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा, जहां पे आपको लिखना होगा, जिसको 2 सेक्शंस में डिवाइड किया हुआ है। फर्स्ट सेक्शन में आपसे कॉम्प्रिहेंशन, प्रेसिस, ये सारी चीजें वहां पे लिखवाई जाएंगी, एंड उसके सेकंड पार्ट में आपसे एसे, नोटिंग, ड्राफ्टिंग, ये सारी चीजें लिखवाई जाएंगी। इस एग्जाम को करने के लिए आपको 3 घंटे मिलेंगे और 100 इसकी वेटेज रहने वाली है। मतलब इन टोटल 400 मार्क्स में से आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपकी 400 मार्क्स में से बनेगी। अगर आप इनके दोनों स्टेजेस को पार कर लेते हो तो आपको यहाँ पे ये जॉब मिल जाएगी। अब अब बात करते हैं, अगर आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो तो इसकी फीस कितनी है। इसकी फीस 200 रखी गई है फॉर जनरल कैंडिडेट्स, और S C S T candidates के लिए यहाँ पे कोई फीस नहीं रखी गई है। सो गाइज, ये था DAE का पूरा नोटिफिकेशन। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को शेयर जरूर करें अपने उस दोस्त के साथ जिसको एक जॉब की नीड है और वो जॉब की तलाश कर रहा है, तो उसको ये वीडियो बहुत हेल्प कर सकती है। और मैं गाइज मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सरकारी जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.